हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो आप सब? तो आपको टाइटल से पता ही चल गया होगा मैं क्या बनाने वाली हूँ और थंबनेल देखकर मुँह में पानी आ गया होगा, है ना? तो चलिए शुरू करते हैं। ये 300 ग्राम paneer लिया, इसको लंबाई में काट लिया है। ये मैंने धनिया लिया है, इसको भी काट लिया है। चार पाँच लहसुन की कलियाँ इसको भी बारीक काट लिया। दो मीडियम साइज़ के प्याज, इसको भी मैंने बारीक में काट लिया है। और ये एक चम्मच अदरक का पेस्ट। तो चलिए पैन में हम ऑयल डाल लेते हैं। ऑयल डाल लिया है। अब इसमें ही साथ में हम थोड़ा सा बटर ऐड करेंगे। तो ये मैंने बटर भी ऐड कर लिया है। ऑयल और बटर को एक साथ डालें। अगर बटर बटर डालते हैं तो वो थोड़ा जल जाता है, इसलिए बटर के साथ थोड़ा सा ऑयल ज़रूर ऐड करें। तो इसको मेल्ट होने देते हैं। तो अब इसमें ये लहसुन ऐड कर रहे हैं। लहसुन को भी थोड़ा सा भून लेंगे इसमें, थोड़ा चला दें और फिर इसको चलाते हुए थोड़ा भून लें। इसको बिल्कुल ब्राउन नहीं करना है, सिर्फ थोड़ा सा ही भूनना है। तो ये हो गया है। अब हम इसमें ये प्याज ऐड करेंगे जो हमने बारीक काट के रखी हुई है। ये देखिए, अब प्याज को भी हम थोड़ा सा चलाते हुए ब्राउन करते हैं। तो इस तरह से देखिए, इसको हमें प्याज को गोल्डन ब्राउन करना है, लेकिन बहुत ज़्यादा ब्राउन नहीं करना है, थोड़ा लाइट ही रखें। मैं आपको एक बार दिखा दूंगी। तो ये देखिए, सिर्फ इतना ही इसको ब्राउन करना है, इससे ज़्यादा इसको नहीं करना। तो अब हम इसमें जो अदरक का पेस्ट लिया था ना हमने एक चम्मच, वो ऐड कर देते हैं। इसको भी थोड़ा भून लेते हैं ताकि इसका कच्चापन निकल जाए। ये देखिए इस तरह से। अब हम इसमें ऐड करेंगे शेजवान सॉस। तो ये मैंने चार चम्मच ली है, इसको भी डाल लेते हैं। अब इसको भी हम मिक्स कर लेंगे अच्छे से। ये देखिए इस तरह से, ये देखिए, तो ये मिक्स हो गई है। अब हम इसमें कुछ मसाले ऐड करेंगे, जैसे आधा चम्मच काली मिर्च का पाउडर, आधा चम्मच लाल मिर्च का पाउडर, आधा चम्मच गरम मसाला, ये आधा चम्मच धनिया पाउडर। और अब हम इनको मिक्स कर लेते हैं। जब आपने ये मसाले डाल दिए हैं उसके बाद गैस की फ्लेम बिल्कुल सिम कर दें, नहीं तो जो ये हमारे मसाले हैं ये जल जाएंगे। अब हम इसमें आधा कप पानी ऐड करेंगे, सिर्फ आधा कप ही पानी ऐड करें। तो हम इनको थोड़ा भून लेते हैं। ये पानी हम इसलिए ऐड करते हैं ताकि जो ये हमारे मसाले हैं ये जले ना। तो ये देखिए मिक्स कर लिया है। अब हम इसे ढक कर थोड़ी देर के लिए मीडियम फ्लेम पर पकने देंगे।
तो दो मिनट बाद हम चेक कर रहे हैं। तो ये देखिए, ये हमारा जो मसाला है, ये इतना ही पकाना है हमें। ये देखिए, अब हम इसमें जो हमने paneer के क्यूब्स काट के रखे थे, वो ऐड कर देते हैं। ये मैंने लंबाई में काटे हैं, आप चाहे तो इनको चकोर कैसे भी काट सकते हैं। तो ये मैं इसमें ऐड कर रही हूँ। अब हम इसमें ऐड करेंगे नमक। तो ये स्वाद के अनुसार नमक ऐड कर लेते हैं। ये देखिए, नमक आप इसी स्टेज पर ऐड करें, उससे पहले नहीं। तो अब हम paneer को इन मसालों के साथ अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। थोड़ा सेफली मिक्स करें, नहीं तो जो हमारे ये paneer के क्यूब्स हैं, ये टूट जाएँगे। तो ये देखिए, ये मैंने मिक्स कर लिया है। अब हम इसमें हल्का सा एक बॉईल आने देंगे। तो ये देखिए, इसमें बॉईल आ गया है। अब हम इसमें ऐड करेंगे धनिया की पत्ती। तो ये देखिए, मैं सारी धनिया की पत्ती इसमें ऐड कर रही हूँ। तो अब हम इसको भी इनके साथ एक बार मिक्स कर लेते हैं। इस तरह से। देखिए, इस तरह से। आपको दिख रहा होगा ये paneer में एक हल्की सी ग्रेवी है। तो अब हम इस paneer को पाँच मिनट के लिए पकाएँगे। तो ये देखिए, पाँच मिनट के बाद हमने इसे फुल फ्लेम पे पाँच मिनट पकाया है। तो ये देखिए, जो इसके अंदर ग्रेवी सी थी ना, वो बिल्कुल ख़त्म सी हो गई है। तो बस हल्की सी ऐसी रखनी ग्रेवी, जैसे मेरी दिख रही है ना आपको पैन के अंदर, सिर्फ़ इतनी।
तो चलिए अब हम इसे सर्व कर लेते हैं। तो ये देखिए हमने सर्व कर लिया है। ये देखिए कितना बढ़िया हमारे जो starter है ये बनकर रेडी हुआ है। तो आप भी इसे बनाइए और इन्जॉय करिए। अगर ये आप बच्चों के लिए बना रहे हैं तो थोड़ा स्पाइसी कम रखें, थोड़ा मिर्ची कम डालें। नहीं तो आप अगर बड़ों के लिए बना रहे हैं या आप खा रहे हैं तो प्लीज़ इसको आप इसी तरह से चटपटा सा बनाइए और इसे खाइए। अब मैंने इसके ऊपर डेकोरेशन में धनिया पत्ती डाल दी है। तो बताइए ये आपको मेरी video कैसी लगी है? तो अगर ये आपको मेरी video अच्छी लगी हो तो अपना अनुभव कमेंट बॉक्स में ज़रूर शेयर करें। प्लीज़ मेरी video को लाइक करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन ऑन करना ना भूलें। तो मिलते हैं हम एक नई video के साथ, तब तक के लिए thank you for watching.